जैसा कि प्यारे साथियों, अभी आपने मैथ और जीएस की स्ट्रेटजी के बारे में जाना, तो सबसे ज़्यादा जो डर होता है आपको मैथ को लेकर के ही होता है। तो सर ने आपको स्ट्रेटजी बताई कि अभी जिनके पास टाइम है और जिनका प्यारे साथियों कल के डेट में एग्जाम है, वो सिर्फ पब्लिक सर ने बताया कि आप सिर्फ फार्मूलों को ही एक बार अपने माइंड से रिवाइज कर लीजिए, अपने नोट से रिवाइज कर लीजिए। और जीएस वाले सर ने भी आपको एक अच्छी स्ट्रेटजी बताई है, अगर उस स्ट्रेटजी को आप फॉलो करते हैं, उस स्ट्रेटजी को आप फॉलो करते हैं तो प्यारे साथियों जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं आपको उसका लाभ जरूर मिलेगा। तो मेरे प्यारे साथियों, ये मैथ और जीएस आपने देख लिया। इस एग्जाम में यूपीपी के एग्जाम में अगर मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा जो स्कोरिंग पॉइंट है प्यारे साथियों वो आपका रीजनिंग है। इसमें रीजनिंग ही ऐसा है जो सबसे ज़्यादा आपके क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन आने हैं और नंबर्स ऑफ मार्क्स भी आने हैं। तो प्यारे साथियों, अगर आपका कोई सब्जेक्ट, चारों सब्जेक्ट है मैथ, रीजनिंग, जीएस और हिंदी में से जो सब्जेक्ट आपका सबसे स्ट्रांग है प्यारे साथियों, जिसमें आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट है कि ये कोई इस चैप्टर इसके प्यारे साथियों गलत नहीं होते, चाहे वो मैथ हो, जीएस हो और हिंदी या रीजनिंग हो, उस को आप सबसे पहले, उस सब्जेक्ट को आप सबसे पहले सॉल्व करिएगा और कम टाइम में सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। ये आप मेरे हिसाब से जहां तक ये है। बाकी आपको अभी जीएस वाले सर बता दिए कि जीएस में कैसे सॉल्व करना है, मैथ वाले सर बता दिए। ये, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट है, मैथ है, रीजनिंग है, जीएस है या फिर आपकी हिंदी है। प्यारे साथियों, मेरी पूरी टीम की तरफ से मैं आप सबको हार्दिक बधाई देता हूं, अनंत शुभकामनाएं देता हूं प्यारे साथियों। और मैं, मेरी पूरी टीम खुदा से यही दुआ करेगी इस बार जब आप लौटे पेपर दे करके तो ये सुनने को मिले गुरुजी आपने जितना पढ़ाया था उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे, उसके बाहर के क्वेश्चन नहीं आए थे। घबराने की बात नहीं है, बिल्कुल उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये मैं आपसे वादा कर रहा हूं जितना आपको पढ़ाया गया है ऑनलाइन से लेकर के ऑफलाइन क्लास में। जिन प्यारे विद्यार्थियों का पेपर थोड़ा सा लेट में है वो बच्चे कल के जो आपका पेपर होगा यानी 23 अगस्त का पहला दूसरा शिफ्ट, उस शिफ्ट को लेकर के प्यारे साथियों हम आप एनालाइज करेंगे पेपर को, जानेंगे, सॉल्व करेंगे। तो आप जितने भी सेट हो जाएंगे पेपर, उस पेपर को आप जरूर सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, देख रहिएगा, एनालाइज करते रहिएगा कि कौन सा क्वेश्चन किस लेवल का आ रहा है, किस चैप्टर से आ रहा है, किस चैप्टर से छूट रहा है। उसी पे आपको अगर टाइम मिलेगा तो उस पर फोकस कर लेना है प्यारे साथ। ये मेरी पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। अच्छे से पेपर दे के आइएगा, डर निकाल करके आइएगा प्यारे साथियों, और फोड़ के आइएगा पेपर को। ये आपको मेरे प्यारे साथियों मेरी पूरी टीम की तरफ से और मेरी तरफ से आपको हार्दिक बधाई है। दूसरी बात प्यारे साथियों, ई केवाईसी क्या है? ई केवाईसी जिन प्यारे विद्यार्थियों का आधार फॉर्म भरते वक्त आधार कार्ड प्यारे साथियों मैच नहीं हो पाया था, उन प्यारे विद्यार्थियों को जिनके ऊपर ई केवाईसी आ रही है वो ढाई घंटा पहले एग्जाम सेंटर पे पहुंचेंगे, जैसा कि नोटिस में निकल के आया है। और जिनका प्यारे साथियों क्लियर है वो अपने रिपोर्टिंग टाइम पे पहुंचेंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी से पहले भी मैं कहता था, अगर आप किसी भी चीज का एग्जाम देने जा रहे हैं तो एग्जाम सेंटर पे एक से डेढ़ घंटे पहले पहुंचना है, आपको हमेशा बताता था। तो अभी आपको पहुंचना है डेढ़ घंटे पहुंचने, डेढ़ घंटे पहले के बजाय आप दो घंटे पहले पहुंच जाइए, ढाई घंटे पहले पहुंच जाइए, कोई फर्क नहीं है। तो उसमें आपको प्यारे साथियों जब एग्जाम हॉल में जाएंगे तो आपकी ई केवाईसी कंप्लीट करा दी जाएगी। मेरे प्यारे साथियों, ये इतनी बात थी। हमारी पूरी टीम की तरफ से एक बार फिर से आप सभी को हार्दिक बधाई देते हैं। आपको एग्जाम्स को लेकर के डरिएगा नहीं, एग्जाम कहीं बाहर से नहीं आएगा, फोड़ के आइएगा एग्जाम। प्यारे साथियों, मिलते हैं आपसे अपनी क्लास में, कल की क्लास में पेपर को लेकर के एनालाइज करते हुए प्यारे साथियों। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.